आज दिल्ली में जो हो रहा है किसान का बड़े से बड़ा मोर्चा पिछले लगबग 25 दिन से उसमें अगर देखा जाए तो हर दिन जो है कोई नो कोई अपने किसान साथी मर जा रहा है इतने आज तक 35 लोग किसान मर जाने के बाद भी अभी अपना जो यूनियन गवर्मेंट है जो किसान लोग जो है त्री आक्ट्स को वो कैंसल करने के लिए जो डिमांड कर रहे हैं उसको सुनने के लिए अपने यूनियन गवर्मेंट तयार नहीं है मोड़ी सरकार जो है अंटी वर्कर ही नहीं अंटी किसान भी बन गई है जो अंटी पीपल्स गवर्मेंट है यह जो अंटी किसान का एक्ट्स बना रही है उसके खिलाफ जो है किसानी नहीं सारे मसदूर भी लड़ रहे हैं हम AITC का अफिलेटेड जो अंगनवाडी आशा और मिड़े मिल वर्कर्स यूनियन्स है मैं डॉक्टर विचय लक्ष्मी उसका जनरल सेक्रेटरी और मिड़े मिल वर्कर्स का चेर परसन में बात कर रही हूं हमारे तीनों फेडरेशन की तरफ से हम किसान का जो मोर्चा चल रहा है उसका पूरे से पूरा समर्धन दे रहे हैं और हमारे तरफ से भी हर जगह पुरा देश में हम लोग उसका support में हम लोग rallies वगरने निकाल रहे, meetings कर रहे हमारे workers को भी समझा रहे और पूरे के पूरे अंगरऊडे workers और राशा मीडे मिल workers जो है किसान के साथ है यह मैं जरूर कह सकते हूं क्योंकि ज्यादा से ज्यादा तर वर्कर्स जो है डूरल बैक्ग्राउंड से आते हैं, अगरिकल्सरल बैक्ग्राउंड से आते हैं, सबी लोगों को थोड़ा बहुत कुछ लैंड हो सकता है, किसी के पास बिल्कुली लैंड भी नहीं है, फिर भी जो है जो रूरल भाइगराउंड से सभी लोग जो आते हैं तो इस वी लोग चाहते हैं कि قीसान को कुछ भी नश्टना केंगे उनके घर में उनके माबाप यह सब्ट्नों कोई न कोई फिर खेति ही काम करते हैं और खेती में जो काम करते हैं ज्यादा से ज्यादा 75% लोग जो है आज स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स है और ये नया एक्ट से जो कॉर्परेटरिजिशन होने वाला है कॉर्परेटरिजिशन के वज़े से मीडिल और स्मॉल फार्मर्स ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा जो पूरा देश का बैकबॉन माना जाता है वैसे किसान का बैकबॉन तोड़ने का ये सरकार जो काम कर रहे है उसके खिलाफ जो है पूरे पूरे वरकर्स पूरे स्कीम वरकर्स और पूरे अनार्गरे सेक्टर के वरकर्स भी किसान को अपना सपोर्ट दे रहे हैं और मजदू पूरा और किसान मिलके एक साथ मिलके काम करने के लिए तयार है और हम यह किसान ही नहीं पूरा population भी affect होने वाला है क्योंकि ज्यादा से ज्यादा child labor भी बढ़ेगा क्योंकि earning members कम हो जाएंगे earnings कम हो जाएंगे तो बच्चों को school चुडा के जो है खेती में लगा देंगे और school drop out का rate और बढ़ जाएगा और अभी जो अंगनवाडिया और आशा का benefit जो मिल रहा है malnutrition कम करने का malnutrition बढ़ जाएगा एक ही अगर sentence में अगर बोला जाए तो food security will be lost so यह पूरा population effect होगा इसके लिए पूरा worker मजदूर लोग जो है इसके किलाफ है मुस्कीम workers की पूरे लोग जो है अपना पूरे से पूरे support यह किसान संगटन को दे रहे हैं पूरे सब यह success हुए तक हम सब आपके साथ है किसान और मजदूर एकता जिन्दाबाद किसान जिन्दाबाद thank you comrades